Ternary का यूज़ करके अब हम फाइंड करेंगे कि अगर कोई यूज़र नंबर दे रहा है तो वो क्या बोलते हैं, odd है या even है। और इसमें एक और चीज़ आज नया बताता हूँ। अब क्या है कि इसमें हमने hash include S T D I O dot H किया मेन। अब यहाँ पे क्या है कि जैसे हमने नंबर ले लिया इंटीजर नम, अब यहाँ पे हमने प्रिंटफ करा दिया enter a number and then scan f num। अब हमें क्या करना है कि वो नंबर लेके, ओके Ternary का यूज़ करना है इसलिए नहीं लिखेंगे। यहाँ पे क्या होगा, ये थोड़ा सा लंबा हो जाएगा तो इसलिए मैं यहाँ से लिखता हूँ। हाँ, ये मतलब आप यहाँ से लिख सकते हो, थोड़ा इंडेंटेशन रहेगा तो अच्छा लगेगा। हाँ, नंबर जैसे हो गया नंबर, उसके बाद क्या कर सकते हैं, मॉड्यूलस इक्वल टू ज़ीरो। इसको हम ब्रैकेट दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हाँ देना ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि यहाँ पे हम कंडीशन एक यूज़ कर रहे हैं। अब यहाँ पे क्या है कि नंबर, ये जो नम था इसको हम डिवाइड कर रहे हैं टू से, डिवाइड क्या करना है हम रिमाइंडर। अगर ये ज़ीरो दे रहा है रिमाइंडर तो इसका मतलब ये नंबर क्या आ गया, even है। तो यानी कि अब हम ये कंडीशन अब क्या आएगा यहाँ पे चेक होगी। यहाँ पे ये क्या है कि कंडीशन चेक हुई, और ऐसा नहीं कि कंडीशन में हमारा रिलेशनल ऑपरेटर ही रहेगा, कंडीशन में हमें कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे ये कंडीशन अगर ट्रू है, यानी कि क्वेश्चन मार्क दिया, तो अगर ट्रू है तो यहाँ पे प्रिंटफ भी लिख सकते हैं, और यहाँ पे क्या लिखेंगे, is even, और यहाँ पे क्या दे दिया हमने, नम। और यहाँ पे हम अभी क्या है कि सेमी कॉलन नहीं देंगे क्योंकि हमें लास्ट जब statement हमारा कंप्लीट होता है वहाँ पे सेमी कॉलन देते हैं। तो एक ये हो गया। अब यहाँ पे प्रिंटफ हमने कर दिया, अगर लेकिन फॉल्स हो गया तो यहाँ कॉलन आ गया, तो फॉल्स के बाद हम क्या लिखेंगे, printf percent D is odd, और यहाँ पे हमने नाम दे दिया। ऐसे ये बस पेपर पे है, ये प्रोग्राम में हमारा एक लाइन का है, नहीं तो पेपर पे ऐसा नहीं, हम पेपर है इसीलिए मैंने ऐसे लिखा, लेकिन प्रोग्राम में हमारा एक लाइन जाएगा परसेंट डी। तो यानी कि हमारा क्या होगा, एक लाइन में हम यहाँ पे इन लाइन में प्रिंटफ भी यूज कर सकते हैं। मेरे ख्याल से क्लियर। तो ये हम, और उसके बाद हमारा यहाँ पे parenthesis close num percent two, तो ये इससे हम एक लाइन में हम ये फाइंड कर सकते हैं कि even है या odd है।